हेलो my YouTube family, तो आज मैं लेकर के आई हूँ आपके लिए namkeen sev ki recipe, जिसको बच्चे और बड़े सभी बहुत अच्छे से शौक से खाना पसंद करते हैं और बनाने में ये बहुत ही इजी है। आपको मार्केट से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इनको बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम चीज़ों से घर पर खस्ता करारे सेव बना करके तैयार कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, कितने बढ़िया कुरकुरे लग रहे हैं ये। तो इनको बनाने के लिए हमको चाहिएगा एक बड़ा सा मिक्सी बाउल और रखेंगे छलनी और 250 ग्राम मैं बेसन के यहाँ पर सेव बना के दिखा रही हूँ आपको। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो इसकी क्वांटिटी डबल कर सकते हैं। जो भी मैं चीज़ें बताऊँगी अच्छे से चीज़ें यहाँ पर हम छान लेंगे। देखिए बेसन को हमने बढ़िया तरीके से छान लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच से आधा चम्मच स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और आधा चम्मच जो अजवाइन होती है उसको हाथ से अच्छे तरीके से रगड़ रगड़ कर अच्छे तरीके से क्रश करेंगे, जिससे कि वो टूट जाए और उसका जो फ्लेवर है ना वो इस तरह रगड़ के डालने से सेव में बहुत अच्छा आता है। उसके बाद हम इसमें एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ा सा काला नमक इसमें हम ऐड करेंगे तीन से चार पिंच, इससे भी बहुत अच्छा स्वाद आता है। अब हम इन सभी चीज़ों को हल्के से देखिए ऐसे करेंगे, बीच में जगह करेंगे ऑयल डालने के लिए। अब यहाँ पे हम दो बड़ा चम्मच भर के ऑयल डालेंगे, रिफाइंड ऑयल। आपको और ज़्यादा खस्ता करारे बनाने हैं तो आप तीन चम्मच भी डाल सकते हैं। और देखिए एक छोटे चम्मच का चौथाई हिस्सा, यानी कि एक चौथाई चम्मच हम इसमें बेकिंग सोडा डाल रहे हैं। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरह से। ये अच्छे से चम्मच से मिक्स नहीं हो पा रहा है तो मैं इसको हाथ से मिक्स कर लूँगी। और अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे थोड़ा थोड़ा। देखिए थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका हमको सॉफ्ट डो लगाना है। टाइट डो हम बिल्कुल नहीं लगाएंगे, ना ही ज़्यादा पतला लगाएंगे, मतलब मीडियम डो हमें लगा के इसका तैयार करना है। तो हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसको हम सॉफ्ट डो इसका हम बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह का सॉफ्ट डो हमको बना लेना है और इसको अभी हम कवर करके 20 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। जो बेसन है ना वो अच्छे से फूल जाएगा। अब देखिए ये आपको मैं टच करके दिखा रही हूँ, 20 मिनट के बाद ये अच्छे तरीके से सॉफ्ट डो जो है वो बन गया है और ये फूल भी चुका है। तो अपने हाथों पे अभी हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसको थोड़ा सा अपने हाथ से एक से दो बार और इस तरह से मसल लेंगे हल्के हाथों से।
अभी हम गैस चूल्हा ऑन करके कढ़ाई रखेंगे और इसमें ऑयल गर्म हो जाने देंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तो देखिए इस तरह एक छेदों वाली छलनी वो लेंगे चम्मच। ये हर किसी के घर में अवेलेबल होता है। मशीन तो किसी के घर में होती है और किसी के घर में नहीं होती है, लेकिन ये चीज़ें सभी के घर में अवेलेबल होती हैं। तो देखिए थोड़ा सा लोई के जितना डो लेंगे और अपनी हथेली की मदद से दबाकर इन छेदों में से इस तरह से हम सेव निकाल देंगे। तो आपने देखा फ्रेंड्स कितने आसानी से मैंने एक छोटे से छेदों वाले चम्मच से मैंने यहाँ पर सेव जो हैं वो बना करके तैयार किए हैं। देखिए अभी हम इनको बस इनको हम कभी भी लो या मीडियम फ्लेम पर नहीं फ्राई करेंगे। सेव जो होते हैं उनको हाई फ्लेम पर से, आ, सेका जाता है, फ्राई किया जाता है, नहीं तो वो अच्छे से क्रिस्पी और खस्ता नहीं बनते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सिर्फ दो मिनट लगते हैं, ज़्यादा नहीं टाइम लगता है, डेढ़ से दो मिनट में ही अच्छे से सिक जाते हैं। तो अभी जो हैं देखिए ये जो हैं सिक गए हैं, इनको मैं निकाल लूँगी। तो देखा फ्रेंड्स कितने आसानी से बहुत ही कम चीज़ों से हम जो ये सेव हैं इनको घर पर namkeen sev को बना करके तैयार कर सकते हैं। देखिए कितने बढ़िया इनका कलर आया है, ना ही हमने इनमें हल्दी ऐड की है, बिल्कुल सिंपल और दो से तीन इंग्रेडिएंट से ही हमने इनको खस्ता कुरकुरे बना करके तैयार किया है। मैं एक बार और दिखा देती हूँ किस तरह इसको हथेली से दबा करके निकालना है। देखिए आप देख सकते हैं मैं अच्छे से हथेली से प्रेस कर रही हूँ, उसको दबा रही हूँ तो बड़े आसानी से ही ये निकल जा रहे हैं। और इसी तरीके से हम सारे सेव जो हैं वो बना करके तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से अगर हम सेव बनाएंगे तो हमें मार्केट से कभी भी लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और देखिए बहुत ही मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी और घर में शुद्ध तरीके से बनाए हुए सेव होते हैं। आप देख सकते हैं कितने ये हाथ से मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, एक बार में ऐसे मुट्ठी दबाने से कड़-कड़ टूट जा रहे हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी करारे बने हैं, बहुत ही ज़्यादा और टेस्टी तो फ्रेंड्स बहुत ही बने हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती है या अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन बेल भी दबाएं ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।